सब्सक्राइब करें C S D W present channel को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हे गाइस, आज मैं करने वाला एक मिस्टीरियस बॉक्स की UNBOXING, तो आप गेस कर सकते हो। तो मैं अभी नहीं बताऊंगा और ओपन करूंगा तो आप खुद देख लेना। ये मैंने मंगाया अमेज़न से और इसकी प्राइस है वो मैं अभी नहीं बताऊंगा, तो आप लोगों देख के समझ ही सकते हो अगर आप ब्रिलियंट हो तो। तो चलिए मैं इसकी UNBOXING कर देता हूँ और उसके बाद दिखाता हूँ क्या है इसमें। ये बॉक्स, ये रही बॉक्स और इसके अंदर देखता हूँ और इसके अंदर तो और एक ये बिलिंग है और ये रही बॉक्स। तो इसे मैं जल्दी से ओपन करता हूँ और देखता हूँ इसमें क्या है। तो ओके, अच्छा, तो ये है fifine टेक्नोलॉजी। अच्छा, तो ये रही एक मैनुअल बुक, अगर आपको टाइम मिले तो आप रीड कर सकते हो। इसमें सारे कुछ दिया, तो मैं इसको कर देता हूँ साइड। और ये है POP FILTER ट्वेल्व इसमें दिया हुआ है POP FILTER. और ये रिलायबल हेड, आप इसको अपने अनुसार एडजस्ट कर सकते हो। ओके, तो ये है स्पंज फिल्टर या फिर को फोम फिल्टर जो कह लो, ये इसमें दिया हुआ माइक। और ये है माइक स्पेशली रिकॉर्डिंग के लिए, आप पॉडकास्ट करते हो या सॉन्ग या फिर नॉर्मली वॉइस क्वालिटी के लिए, तो ये मिल जाती है माइक। और ऊपर से ये और एक मुझे बुकलेट मिल जाती है Fifine की तरफ से, बैकअप एसेसरीज। तो इसको मैं कर देता हूँ साइड। और बेसिकली ये सॉक माउंट है, सॉक माउंट माइक को फिट करने के लिए। और ये मिल जाते हैं मुझे टू पॉइंट फाइव मीटर के केबल, और ये बी टाइप है और इधर यू एस बी है। और ये मिल जाती है स्टैंड, ये स्टैंड है डेस्कटॉप स्टैंड। आप इसमें यहाँ पे माइक को यहाँ पे स्टैंड कर सकते हो। तो मैं टोटली बताऊंगा आपको। और इसके साथ मुझे एक और चीज़ मिल जाती है, और ये है डेस्कटॉप माउंट। आप इसे इसमें इसमें नूब दिए हुए हैं, आप इसको टाइट कर सकते हो। और एक चीज़ और है, ओ मिनी ट्राइपॉड।
एक मिनी ट्राइपॉड भी दिया है, आप इसे भी यूज़ कर सकते हो। नॉर्मली अगर आप स्टैंड यूज़ नहीं करते तो मिनी स्टैंड भी यूज़ कर सकते हो, मिनी ट्राइपॉड सॉरी। तो ये थी Fifine की तरफ से मैंने मंगाया था एक माइक। देखिए Fifine इसमें वॉल्यूम भी दिया हुआ है, आप देख सकते हो, वॉल्यूम कम और ज़्यादा कर सकते हो, मिनिमाइज़ और मैक्सिमाइज़। तो इतने सारे चीज़ ही मिलते हैं। ये फोम है, ये माइक है। तो चलिए अब मैं करता हूँ इसको सेटिंग, उसके बाद आपको दिखाता हूँ इसकी वॉइस क्वालिटी चेक करके भी मैं बताऊँगा आपको। तो गाइज़ मैं अब डेस्कटॉप माउंट ये लगाने वाला हूँ इस टेबल पे। तो मैं इसे पहले फिक्स कर देता हूँ। और ये इसकी नॉब बहुत अच्छी है, आप कहीं भी इसे लगा सकते हो, बहुत ज़्यादा थिकनेस भी है तो भी आप इसे एडजस्ट कर सकते हो। हाँ फाइनली मैंने तो डेस्कटॉप माउंट को कर दिया फिक्स। अब मैं लगाऊंगा ये स्टैंड। तो स्टैंड को कुछ नहीं करना है, बस इसमें ऐसे करके इसको डाल देना है और ये स्टैंड भी लग गई। और इसको आप ऊपर नीचे कहीं भी एडजस्ट कर सकते हो। तो अब मैं इसमें लगाने वाला हूँ माइक। तो ये है माइक और इसको आप इसे ओपन भी कर सकते हो और माइक लगाने के बाद इसे आप लगा सकते हो और इसे आप पहले फिक्स कर सकते हो इसमें। तो गाइस कर लेता हूँ मैं पहले माउंट फिक्स इसमें।
तो यहाँ पे मैंने इस डेस्कटॉप माउंट को कर दिया है फिक्स, आप देख सकते हो। अब मैं इसमें लगा देता हूँ स्टैंड। ये रही स्टैंड, बस इसको स्टैंड को कुछ करना नहीं है, बस ये जो नूब निकले इसको बस इसमें स्पेस यहाँ पे दिख रहा है, इसमें इसको डाल देना है बस। और ये हो गई स्टैंड। और इसको आप कहीं भी स्टेबल कर सकते हो और ये रोटेट भी कर सकते हो, आप अपने एडजस्ट कर सकते हो अपने अनुसार। तो अब इसमें मैं कर देता हूँ ये नूब इसमें फिक्स कर देता हूँ, ये मैं इसमें पहले फिक्स कर देता हूँ, उसके बाद इसमें फिर माइक लगाई जाएगी। ये हो गई टाइट। अब इसमें कर देना है माइक को फिक्स। और ये जो है इसके नीचे एक स्क्रू थी, ये रही, इसको इसमें लगा के ये नूब इसमें। तो फाइनली गाइस ये आपकी माइक तैयार हो गई। अब इसमें पॉप ये आप आ, माइक फ़िल्टर लगा सकते हो। और ये बची है POP FILTER, इसको आप लगा सकते हो यहाँ पे। तो चलिए मैं इसको भी लगा के आपको दिखा देता हूँ। तो मैं गाइस ये अब इसमें POP FILTER भी इसमें आ, मैं लगा देता हूँ इसमें। और ये तो फाइनली गाइस मैंने कर लिया सेटअप Fifine का। और ये आप देख सकते हो ये फ़िल्टर लगा दिया हूँ मैं। और आपको एक मिनट थोड़ी सी मैं इसको, ये POP FILTER है और एयर कंट्रोल करता है। और ये माइक आप इसको यहाँ से स्क्रू से आप इसे नीचे ऊपर भी कर सकते हो, ये ये ऊपर नीचे भी हो सकता है, ये स्क्रू ऐसे आप टाइट कर सकते हो। और यहाँ से भी आप इससे नीचे ऊपर अपने एडजस्ट के अनुसार ये टाइट कर सकते हो। बहुत ही रिलायबल है और एडजस्टेबल है, आप कहीं से भी एडजस्ट कर सकते हो POP FILTER लगा के। तो फाइनली अभी सेटिंग हुआ नहीं है, पीसी में भी कुछ सेटिंग करने पड़ते हैं, तो हम पीसी में जाएंगे और कुछ सेटिंग कराएंगे, उसके बाद आपको मैं इसका वॉइस सुनाऊंगा। तो आप लोग बताना कि कैसा है इसका वॉइस।
हे गाइस, तो फाइनली ये है Fifine का ऑडियो रिकॉर्डिंग। तो आप लोग बताना कि इसकी वॉइस क्वालिटी कैसी है। तो मैं जो रिकॉर्डिंग करता हूँ वो नॉर्मली बोया माइक से करता हूँ और मोबाइल के थ्रू, और ये मोबाइल कंफर्टेबल नहीं है, ये विंडोज़ मैक, तो ये विंडोज़ पीसी से रिकॉर्डिंग हो रही है। तो इसकी वॉइस क्वालिटी बताना आप लोग कैसे है। और मुझे तो ये उतनी अच्छी नहीं लगी, तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। कमेंट भाई आता नहीं है, तो कमेंट करके बताना कि Fifine अगर कोई यूज़ किए हैं तो उनको कैसा लगा, और मुझे तो उतनी अच्छी नहीं लगी। तो आप लोग कमेंट करके बताना वॉइस कैसी है बोया का या इसका। Okay, thank you.
Guys, desktop आप माउंट तो आपने देख लिया कैसे सेटिंग करना है, और ये जो ट्राइपॉड मिला है मिनी ट्राइपॉड, इसको भी देख लेते हैं कि इसको सेटिंग कैसे करना है। तो ये एक पिवट माउंट है और ये एक रिंग है और ये मिनी ट्राइपॉड और ये रही माइक्रोफोन। और इसको आप ये बड़ी वाले में तो आप POP FILTER यूज़ कर सकते हो, लेकिन इसके विंड इसके कैप जो है माइक्रोफोन कैप आप इसमें यूज़ कर सकते हो, नहीं तो आपकी आवाज़ थोड़ी बैड सी आएगी। तो चलिए हम इसको भी सेटिंग कर लेते हैं। तो इसको आपको इसमें नट को इसमें टाइट कर देना है, इसको टाइट कर देना अच्छे से आपको, और ये मेरे ख्याल से टाइट हो चुकी है। तो ये रही मिनी ट्राइपॉड, और इसको आपको इस वे में आपको सेटिंग करनी है, और ऐसे नहीं करना, नहीं तो फिर आपकी ट्राइपॉड पलट जाएगी। और इसको हमेशा सामने रखना है, फ्रंट अप। तो इसको यहाँ लगाना है और ये रिंग को इसमें से ये हो गई टाइट, और ये फाइनली हो गई आपकी रेडी। ये आपकी हो गई मिनी ट्राइपॉड माइक। आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हो अगर बड़ा वाला आपको बनी है, और ये कैप आप लगा सकते हो और इसमें से केबल लगा के आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हो। तो फाइनली आप दो भी यूज़ कर सकते हो। तो।